नमस्कार विद्यार्थियों, आज की इस कक्षा में हम पत्रकारीय लेखन के विभिन्न रूपों और उनके लिखने के तरीके के बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि पत्रकारिता है क्या, किसको पत्रकारिता कहते हैं। पत्रकारिता दरअसल एक प्रोफेशनल गतिविधि है, ये एक तरह की कला भी है और कौशल भी है, यानी एक तरह का आर्ट और क्राफ्ट भी है, जिसमें एक पत्रकार सार्वजनिक महत्व के, यानी जो पब्लिक इंपॉर्टेंस है, जो पब्लिक इंटरेस्ट है, यानी सार्वजनिक महत्व के तात्कालिक और सामयिक घटनाओं, समस्याओं और मुद्दों के बारे में समाचार और विचार संग्रहित करता है, उसका विश्लेषण करता है और उनका प्रसारण और प्रकाशन करता है। ये जो गतिविधि है ये पत्रकारिता कहलाती है। इसमें तथ्यों की छानबीन कर की जाती है, तथ्यों के आधारित, तथ्यों पर आधारित समाचार होते हैं और उसका लोगों के जीवन पर प्रत्यक्ष और परोक्ष क्या प्रभाव पड़ता है इसका ध्यान रखा जाता है। तो पत्रकारिता एक तरह से जिसके बारे में कहा जाता है कि ये लोकतंत्र का चौथा खंभा है और ये नागरिकों को सूचनाएँ मुहैया कराने, लोगों को विचार देने, एक तरह से उनको देश दुनिया में क्या कुछ घट रहा है उससे अवगत कराने का माध्यम है। और पत्रकारिता एक तरह का कौशल भी है, एक तरह की स्किल है जिसको हम सीखते हैं। और पत्रकारीय लेखन के कई प्रकार हैं। पत्रकारीय लेखन में कई तरह के रूपों का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन आज हम जो चर्चा करेंगे उसमें मुख्यतः हम समाचार लेखन के बारे में बात करेंगे, क्योंकि पत्रकारिता का जो बुनियादी काम है वो है समाचार लिखना, यानी लोगों तक समाचार पहुंचाना। आप अखबार क्यों पढ़ते हैं? आप टेलीविज़न पर न्यूज़ चैनल क्यों देखते हैं? आप रेडियो पर समाचार क्यों सुनते हैं? क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे आसपास जो घटनाएँ हो रही हैं उनके बारे में हमको जानकारी रहे। उन घटनाओं के बारे में, उन मुद्दों के बारे में, जो कुछ भी हो रहा है उनके बारे में जानकारी होना हमारे जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर उनके बारे में हमारी जानकारी नहीं होगी तो हमारा जीवन खतरे में पड़ सकता है, हमारे जीवन में मुश्किलें आ सकती हैं, हमें हमें उन अवसरों का लाभ नहीं मिलेगा अगर हमें जानकारियाँ नहीं होंगी। इसीलिए कहा जाता है कि सूचना एक बहुत बड़ी ताकत है। एक तरह से सूचनाएँ होना लोगों के लिए, जिसके पास जितनी ज़्यादा सूचनाएँ हैं वो उतना ही अपने जीवन को बेहतर तरीके से जी सकता है। तो हमें सूचनाएँ कहाँ से मिलती हैं? जो मुख्यतः सूचना देने के माध्यम हैं वो एक तरह से अखबार हैं, टेलीविज़न के न्यूज़ चैनल्स हैं, रेडियो स्टेशंस हैं और डिजिटल माध्यम है। तो पत्रकारिता का जो सबसे महत्वपूर्ण काम है वो है आपको समाचार देना, और पत्रकारीय लेखन का भी जो सबसे बुनियादी काम है वो है समाचार लिखना। यानी ऐसी खबरें या जानकारियाँ जो तथ्यपूर्ण हों, जो ताज़ा हों, जो सार्वजनिक महत्व की हों और जिनका लोगों के जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता हो, जिसके जिसका जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि देश दुनिया में क्या हो रहा है। तो आज हम इस पर चर्चा करेंगे कि ये जो समाचार हैं इनको लिखा कैसे जाता है। इसके अलावा पत्रकारीय लेखन में विचार लेखन भी है, यानी जो संपादकीय पृष्ठ पर आप पढ़ते हैं रोजाना के जिस पर अलग-अलग विषयों पर, अलग-अलग मुद्दों पर अखबार अपने विचार व्यक्त करते हैं या जो विभिन्न विषयों के विशेषज्ञ अपने विचार रखते हैं। ये आपको एक तरह से जागरूक करने के लिए है, आपको शिक्षित करने के लिए है, आपको एजुकेट करने के लिए। और साथ ही साथ पत्रकारीय लेखन का एक और रूप है जिसको हम कहते हैं फीचर लिखना, यानी उसका मुख्य उद्देश्य है सूचनाएँ और विचार तो देना, लेकिन वो मनोरंजक तरीके से। लेकिन समाचार मनोरंजक नहीं है, समाचार एक तरह से तथ्यों के बारे में है। तो पहली चीज जो हम आज चर्चा करेंगे आज की इस कक्षा में, समाचार कैसे लिखे जाते हैं। लेकिन समाचार लिखे जाएँ उससे पहले यह जानना जरूरी है कि समाचार हैं क्या, किसको हम समाचार कहते हैं। ये जानना बहुत जरूरी है कि सूचना, जो सारी सूचनाएँ हमारे पास बहुत सारी सूचनाएँ होती हैं, सूचनाएँ मिलती हैं रोजाना। हम जब किसी से मिलते हैं तो हम पहली चीज़ किसी से यही पूछते हैं, क्या खबर है, क्या समाचार है। तो वो अपने बारे में आपके दोस्त बताते हैं, आपके घर के, आप किसी को फ़ोन करते हैं तो आप सबसे पहले पूछते हैं कि क्या समाचार है, क्या खबर है। तो ये दरअसल समाचार नहीं है, हम उनसे सूचनाएँ ले रहे होते हैं, उनसे जानकारी ले रहे होते हैं कि उनके घर में क्या चल रहा है, पड़ोस में क्या चल रहा है, या आप उनके परिवार में या उनके स्कूल में क्या चल रहा है। लेकिन सूचना और समाचार में फ़र्क है। समाचार भी सूचना है, लेकिन किसी सूचना के समाचार में बदलने के लिए कई तत्वों का होना जरूरी है। जब कोई भी सूचना समाचार तभी बनती है जब उसमें सार्वजनिक महत्व, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के जीवन पर जिस सूचना का प्रभाव होगा वो समाचार बनती है। यानी हमारे जीवन पर जिस घटना का, जिन सूचनाओं का सबसे ज़्यादा प्रभाव होगा उसके समाचार बनने की संभावना उतनी बढ़ जाती है। दूसरी चीज़ उसमें होना चाहिए कि वो तात्कालिक हो, ताज़ा हो, अभी-अभी घटी हो। तो ज़्यादातर हम आप देखते होंगे कि हम जो अभी घटी हुई घटनाएँ हैं उनके बारे में हमारी दिलचस्पी होती है। क्यों? क्योंकि वो हमारे जीवन को प्रभावित करती हैं। तीसरी जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है समाचार के बनने के लिए, कोई भी सूचना समाचार तब बनती है जब किसी टेलीविज़न चैनल, अखबार, रेडियो स्टेशन के जो पाठक, दर्शक, श्रोता हैं, उससे वो जानकारी, सूचना कितनी नज़दीक है। यानी जो दिल्ली में से छपने वाले अखबार हैं, उसके लिए वो सूचना ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी जो दिल्ली में घट रही हो या दिल्ली के आसपास के इलाकों में घट रही हो। अगर कोई घटना मुंबई में घट रही है, मदुरई में घट रही है, तो उसके लिए वो उतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। लेकिन मदुरई के अखबार के लिए मदुरई में घटने वाली घटनाएँ ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगी। तो इसका मतलब वो सूचनाएँ जो दरअसल हमारे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण होती हैं, जो हमारे आसपास घट रही होती हैं। तो इसी तरह से किसी नेशनल टेलीविज़न चैनल के लिए कि पूरे देश में क्या हो रहा है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। उसी तरह से हम ये देखेंगे कि जो क्षेत्रीय भाषा के टेलीविज़न चैनल हैं उनके लिए किसी राज्य में होने वाली घटनाएँ या उससे जुड़ी हुई सूचनाएँ समाचार बनती हैं। तो हमें ये तीन चीज़ों का ध्यान रखना है कि वो घटना कितनी ताज़ा है, कितनी नई है, उसमें नवीनता कितनी है। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि उसका कितने अधिक लोगों पर प्रभाव पड़ने वाला है। जितने ज़्यादा लोगों पर प्रभाव पड़ेगा उस सूचना के समाचार बनने की संभावना उतनी ही ज़्यादा बढ़ जाती है। और तीसरी चीज़ ये है कि पाठकों पर, दर्शकों पर और श्रोताओं पर किसी भी टेलीविज़न चैनल, किसी भी अखबार, किसी भी पत्रिका, किसी भी रेडियो स्टेशन का के कितने नज़दीक वो घटनाएँ घट रही हैं, इन तीनों आधारों पर कोई सूचना समाचार बनती है। ये भी बात हमें याद रखनी है कि समाचार दरअसल समसामयिक घटनाओं, विचारों, मुद्दों और समस्याओं के बारे में तथ्यपूर्ण रिपोर्ट है। समाचार में एक और महत्वपूर्ण पहलू होता है कि उसमें छह ककार होते हैं, यानी क्या हुआ, किसके साथ हुआ, कब हुआ, कहाँ हुआ, कैसे और क्यों हुआ। तो अब हम बात करेंगे कि समाचार लिखे कैसे जाते हैं, समाचार लिखने की शैली क्या है, समाचार लिखने में किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। दरअसल समाचार लिखने के की जो सबसे लोकप्रिय शैली है उस शैली को कहते हैं उल्टा पिरामिड शैली। उल्टा पिरामिड का मतलब, जैसा पिरामिड आपने देखा होगा कि पिरामिड में आमतौर पर एक त्रिकोण की तरह होता है पिरामिड, लेकिन समाचार जब हम लिखते हैं तो उसमें उस त्रिकोण को उलट दिया जाता है, यानी पिरामिड अपने सर के बल खड़ा हो जाता है। ऐसा हम क्यों करते हैं? उसकी एक खास वजह है कि समाचार जो लेखन है वो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में नहीं लिखा जाता है। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब ये हुआ कि एक तरह से घटना क्रम के मुताबिक नहीं लिखते हैं हम समाचार। यानी जैसे आप कहानी, आपने बचपन में आपकी दादी ने कहानी सुनाई होगी कि एक राजा था और राजा के दो बेटे थे और उन बेटों का ने किस तरह से अपने राज में दुश्मनों का नाश किया, राक्षसों को मारा और लोगों को बचाया। तो एक कहानी धीरे धीरे once upon a time there was a king वहाँ से शुरू होती है और धीरे धीरे बढ़ते हुए एक तरह से जिसको हम कहते हैं क्लाइमेक्स की तरफ जाती है।
आमतौर पर सभी कहानियाँ इसी तरह से होती हैं, लेकिन जब हम समाचार लिखते हैं तो उसमें ये तरीका उलट जाता है, यानी उसमें क्लाइमेक्स सबसे पहले आता है, यानी जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो समाचार में सबसे ऊपर आ जाती है, जिसको हम क्लाइमेक्स कहते हैं। तो यानी किसी भी घटना का जो सबसे महत्वपूर्ण पक्ष है वो सबसे पहले आना। तो जो समाचार लेखन है उल्टा पिरामिड में, यानी कि जैसे पिरामिड में कोई कहानी धीरे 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 बढ़ते हुए ऊपर की तरफ जाती है, यहाँ उलट करके जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो सबसे पहले आती है, और इसको हम कहते हैं इंट्रो या लीड। जो किसी भी समाचार का जो पहला पैराग्राफ है, उस पहले पैराग्राफ में जो सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है, यानी जो सबसे ताज़ा और नई जानकारी है, उसको आना चाहिए। और उसमें क्या-क्या होना चाहिए? उसमें होना चाहिए जिसमें जिन छह ककारों का हमने जिक्र किया, उन छह ककारों में जो चार ककार हैं, जो फैक्ट से जुड़े हुए हैं, जो तथ्यों से जुड़े हुए हैं कि क्या हुआ, यानी कोई घटना के बारे में आप रिपोर्ट कर रहे हैं, किसी समस्या के बारे में कर रहे हैं, किसी के बयान के बारे में या विचार के बारे में कर रहे हैं, तो क्या हुआ, क्या कहा गया और किसने कहा, किसके साथ वो घटना हुई, और ये भी कि कहाँ और कब हुई। यानी ये जो चार ककार हैं ये बिल्कुल फैक्चुअल हैं, तथ्य पर आधारित हैं, और इनके बारे में जो हम जानकारी देते हैं वो आमतौर पर किसी भी खबर के, समाचार के इंट्रो या लीड में आनी चाहिए। लीड में हम ये भी बताते हैं कि उस सूचना का स्रोत क्या है, किसके माध्यम से वो जानकारी आई है, और हम ये भी दिखाने की कोशिश करते हैं कि उस खबर का की जो पृष्ठभूमि है, यानी उस समाचार, कोई भी घटना तो हवा में होती नहीं, वो शून्य में पैदा नहीं होती, उसकी कहीं ना कहीं कोई पृष्ठभूमि है, उसका कोई ना कोई संदर्भ है। मान लीजिए कोई एक दुर्घटना हुई, उस किसी सड़क पर दुर्घटना हुई, तो क्या वो पहली दुर्घटना है? पिछले एक महीने में कितनी दुर्घटनाएँ हुई, उस दुर्घटनाओं में कितने लोग मारे जा चुके हैं अब तक? तो ये सारी जानकारियाँ जो पृष्ठभूमि या संदर्भ है उसमें हम देते हैं। फिर उस खबर की जो बॉडी है वो आती है, और उस बॉडी में हम एक तरह से सूचनाओं को घटते हुए महत्व क्रम में लिखते हैं। अब सूचनाओं को घटते हुए महत्व क्रम में लिखने का आशय ये है कि जैसे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, यानी घटनाक्रम के अनुसार जब घटनाएँ होती हैं, तो जैसे मान लीजिए कि कब कब क्या घटा वो हम बताते हैं, लेकिन यहाँ पर हम किसी घटना के बारे में रिपोर्ट करते हुए जो सब सबसे महत्वपूर्ण है वो सबसे पहले, उससे बाद उससे कम महत्वपूर्ण, उसके बाद उससे कम महत्वपूर्ण और सबसे आखिर में सबसे कम महत्वपूर्ण जानकारी देते हैं।
इसको देने के पीछे भी एक वजह है। तो एक तरह से जो खबर की बॉडी है, उस बॉडी में जो हमने इंट्रो में या लीड में जो पहले पैराग्राफ में जानकारियाँ दी हैं या पहले और दूसरे पैराग्राफ में जानकारियाँ दी हैं, जो एक तरह से उस पूरे घटना की का सार संक्षेप है, उसकी समरी है, उसका हम विस्तार देते हैं। उसके विस्तार के अलग-अलग कैरेक्टर्स के बारे में, उन घटना कैसे हुई, वो घटना क्यों हुई, जो कैसे और क्यों है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। लोग जानना चाहते हैं, पहले लोग जानना चाहते हैं कि क्या हुआ, किसके साथ हुआ, फिर वो ये जानना चाहते हैं कि कैसे हुआ, क्यों हुआ। इन दोनों पहलुओं पर हम घटना की या उस समाचार की बॉडी में विचार करते हैं। यहीं पर हम लोगों के उद्धरण आदि भी देते हैं। तो हमें समाचार लिखते हुए इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। समाचार लेखन में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? समाचार लेखन में जो सबसे बुनियादी उसूल है, जैसा हमने कहा था कि यह सच्चाई के बारे में है, इसलिए यह तथ्यपूर्ण होना चाहिए, वस्तुनिष्ठ होना चाहिए। वस्तुनिष्ठ से आशय है इसमें आपके विचार नहीं मिलने चाहिए। आपने जो तथ्यों को इकट्ठा किया, जो जानकारी आपको मिली, वही आपको बताना है। उसमें आप क्या सोचते हैं, आपके क्या विचार हैं, वो बिल्कुल नहीं मिलने चाहिए। उसमें आप बिल्कुल निष्पक्ष तरीके से रिपोर्ट करेंगे और ये भी साथ में ध्यान रखेंगे कि वो खबर संतुलित हो, यानी उसमें जितने भी पक्ष हैं उन सभी पक्षों के विचार या उनका वर्जन आया हो। और किसी भी समाचार में उसकी भाषा पर भी हमें बहुत गौर करना चाहिए। समाचार की भाषा, चूँकि ये जन माध्यमों की भाषा है, तो आम बोलचाल की भाषा होनी चाहिए, सरल और साफ सुथरी होनी चाहिए, वाक्य छोटे होने चाहिए, सीधे होने चाहिए, आसानी से समझ में आने वाले होने चाहिए। तो समाचारों को लिखते हुए हमें इन चीज़ों का बहुत बारीकी से ध्यान रखना चाहिए। एक बात हमें ये याद रखना चाहिए कि जब भी हम समाचार लिखते हैं तो समाचार लिखते हुए ये याद रखना चाहिए कि इसको कोई पढ़ता है और पढ़ने में उसको कोई ऐसी जो समाचार आप लिखते हैं तो उसमें इस बात का ध्यान रखिए कि उसको तार्किक तरीके से वो बात पूरी समझ में आ जाए, उस घटना के बारे में जो महत्वपूर्ण जानकारियां हैं वो समझ में आ जाए। और साथ ही साथ समाचार का जो उल्टा पिरामिड शैली है, उस उल्टा पिरामिड शैली के पीछे एक बड़ी वजह यह भी है कि अगर किसी को उस समाचार का संपादन करना हो, जैसे वो खबर रेडियो में जा रही हो, टेलीविज़न में जा रही हो, अखबार में छप रही हो और अखबार में थोड़ी जगह कम हो जाए, तो उस समय पूरे खबर को पढ़ पाना और उसको उसके मुताबिक संपादित करना मुश्किल होता है। तो आमतौर पर क्या होता है कि जब रात में अखबार के पन्ने बन रहे होते हैं और कोई नई खबर आ गई तो उस खबर को भी लेना है और तो पुरानी खबर को छोटा करना पड़ेगा, तो उसका आखिरी पैराग्राफ काट दिया जाता है और उसके काटने से खबर के मूल स्वभाव पर और उसमें मूल जानकारी पर कोई असर नहीं पड़ता। तो इसलिए हम समाचार लेखन में इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं कि वो खबर ऐसे लिखी जाए जो उल्टा पिरामिड में हो, यानी जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो सबसे पहले आए और वो घटते हुए महत्व क्रम में आए, तो आखिर में जो सबसे कम महत्व की बात है अगर वो कट के हट भी जाए तो पाठक को उसको समझने में कोई मुश्किल नहीं आएगी, उसको कोई दिक्कत नहीं आएगी। दूसरा, संपादक को उसमें शीर्षक लगाते हुए कोई दिक्कत नहीं आएगी कि उस घटना का जो मुख्य बात है चूंकि उसके इंट्रो में है और वो केवल इंट्रो पढ़ के उस खबर का शीर्षक लगा सकता है। तो अब हम आपको समाचार लेखन के इन पहलुओं के साथ-साथ ये भी आपको बताना चाहेंगे कि समाचार लिखते हुए हमें जिन चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे हमने कहा कि समाचार अंततः तथ्यों के बारे में है, तो आप समाचार अगर लिखना चाहते हैं, जैसे अपने स्कूल के बारे में कोई घटना हुई है, स्कूल में कोई कार्यक्रम हुआ है, कोई समारोह हुआ है, उस पर अगर आप खबर लिखना चाहते हैं तो उसमें आप ये इकट्ठा करिए कि उसमें क्या-क्या हुआ, उसमें कौन-कौन लोग शामिल हुए, उसमें कब वो समारोह हुआ, वो समारोह कहाँ हुआ और उस समारोह में क्या-क्या किया गया और वो समारोह क्यों आयोजित किया गया था। ये सारी जानकारियां आपके समाचार में आनी चाहिए। तो आप विद्यार्थियों, मुझे उम्मीद है कि आप अपने स्कूल में, स्कूल में होने वाली घटनाओं के बारे में, स्कूल में होने वाले कार्यक्रमों के बारे में इसके आधार पर समाचार लिख सकते हैं। तो समाचार आज की इस कक्षा में हमने ये चर्चा की कि समाचार कैसे लिखा जाता है, समाचार क्या होता है, समाचार कैसे बनते हैं, सूचना और समाचार में क्या फ़र्क है, किसी भी सूचना के समाचार बनने की क्या प्रक्रिया है। और यहीं पर एक बात मैं आपसे और कहना चाहूँगा कि जैसे आपके स्कूल का अखबार है, अगर आप अपने स्कूल के लिए कोई एक वॉल न्यूज़पेपर निकालना चाहते हैं, दीवार अखबार निकालना चाहते हैं, दीवार पर छपने वाला समाचार पत्र निकालना चाहते हैं, तो उसके लिए जो स्कूल में होने वाली घटनाएं हैं, जो सूचनाएं हैं, वो ज़्यादा बड़ी खबर है, क्योंकि विद्यार्थियों की, शिक्षकों की दिलचस्पी उसमें ज़्यादा होगी। तो इसलिए आपके स्कूल में होने वाली जानकारी उनके लिए समाचार है। तो एक तरह से समाचार की परिभाषा उनके पाठकों के मुताबिक, दर्शकों की दिलचस्पी के मुताबिक बदलती भी रहती है। लेकिन दिल्ली से प्रकाशित होने वाले बड़े अखबारों के लिए देश में और दुनिया में घटने वाली जो सूचनाएं वो समाचार बनेगी, और छोटी-छोटी घटनाएं उनके लिए शायद आपके स्कूल में होने वाला समारोह उनके लिए शायद समाचार ना हो। तो समाचार क्या है ये समझना और समाचार को लिखने की जो प्रक्रिया है इसके लिए हमें क्या तैयारी करनी चाहिए और समाचार कैसे लिखा जाना चाहिए, इस पर हमने चर्चा की। मुझे उम्मीद है कि आज की इस कक्षा से जो आपने सीखा उसका इस्तेमाल आप अपने स्कूल में, अपने विद्यालय में जो दीवार समाचार पत्र है उसके लिए समाचार लिखते हुए जरूर करेंगे। बहुत बहुत शुभकामनाएं।